और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की तीन दिवसीय समन्वय बैठक आज से देहरादून में शुरू हो गई है। पहले दिन संघ और बीजेपी के बीच होने वाली बैठक को महत्वपूर्ण माना जा रहा है। इसमें बीजेपी संगठन और सरकार के कामकाज के साथ ही आगामी विधानसभा चुनाव की रणनीति को लेकर भी मंथन हो सकता है। वहीं अगले दो दिन उनतीस और 30 जुलाई को प्रदेश में सेवा कार्य में जुटे संघ से जुड़े 35 संगठनों के प्रतिनिधियों के साथ उनके कामकाज पर मंथन होगा। बैठक में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सह सरकार्यवाह अरुण कुमार और डॉक्टर कृष्ण गोपाल मौजूद हैं। वहीं बैठक में बीजेपी की ओर से राष्ट्रीय महामंत्री संगठन बी एल संतोष, राष्ट्रीय महामंत्री और उत्तराखंड प्रभारी दुष्यंत कुमार गौतम, प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक और चारों प्रांतीय महामंत्री उपस्थित हैं। संघ की बीजेपी के साथ ये समन्वय बैठक है, तीन दिन तक ये बैठक चलेगी। ऐसे में ये बैठक इसलिए भी महत्वपूर्ण माना जा रहा है क्योंकि कयास ये लगाए जा रहे हैं कि इस बैठक के दौरान विधानसभा चुनाव 2022 को लेकर रणनीति तैयार की जाएगी। और इसी पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता जैनेन्द्र तिवारी लाइव जुड़ चुके हैं देहरादून से। जैनेन्द्र, जिस प्रकार से बीजेपी की अहम बैठक है, कयास तमाम लगाए जा रहे हैं, संघ के साथ समन्वय स्थापित करने की कोशिश की जा रही है, क्या कुछ पूरी जानकारी है इसको लेकर? दो दिवस से ये दौरा है और ऐसे में तमाम पार्टियां वहां पर मौजूद रहेंगी।
देखिए, गोपनीय बैठक है संघ की भाजपा के साथ और ऐसे में जिस तरीके से जो राष्ट्रीय भाजपा के राष्ट्रीय संगठन महामंत्री हैं बीएल संतोष, वो देहरादून पहुंच चुके हैं और भाजपा के जो पदाधिकारी हैं, प्रदेश अध्यक्ष हैं, उत्तराखंड के जो प्रदेश प्रभारी हैं दुष्यंत कुमार गौतम, वो भी इस बैठक में मौजूद हैं। प्रदेश के जो चारों जो प्रदेश महामंत्री हैं वो भी इस बैठक में मौजूद हैं भाजपा के, और ऐसे में काफी महत्वपूर्ण इस बैठक को माना जा रहा है।
जी।
आज की जो बैठक है संघ की, वो भाजपा के साथ है। कल और परसों यानी कि तीन दिनों के जो बैठक रखी गई है, तीन दिन दो दिनों का जो बैठक रहेगा वो तमाम ऐसे जो 35 से अधिक जो संगठन है संघ से जुड़े हुए, उन संगठनों के जो पदाधिकारी हैं उनके साथ होने वाला है और कई विषयों पे वार्ता होगी। लेकिन आज की जो बैठक है भाजपा के साथ संघ की, ये काफी महत्वपूर्ण मानी जा रही है। इस बैठक में प्रदेश अध्यक्ष भाजपा के मौजूद हैं और जिस तरीके से राष्ट्रीय भाजपा संगठन के जो महामंत्री हैं बीएल संतोष, वो मौजूद है।
जी।
और कहीं ना कहीं जिस तरीके से कई ऐसे मसले हैं प्रदेश के अंदर, अगर हम बात करें कांवड़ यात्रा को सरकार ने स्थगित किया था, इसके अलावा जिस तरीके से प्रदेश के अंदर देवस्थानम बोर्ड को लेकर लगातार जो विरोध है वो देखने को मिला है।
जी।
ऐसे में कई ऐसे मसले हैं जिसको लेकर संघ संगठन के साथ चर्चा कर सकता है भाजपा के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, महामंत्री हैं, प्रदेश प्रभारी हैं, उनके साथ इस पे आगामी रणनीतियों को लेकर चर्चा किया जा सकता है, क्योंकि कोई ना कोई बदलाव इस दौरान देवस्थानम बोर्ड के अंदर भाजपा करने वाली है, भाजपा की सरकार करने वाली है। ऐसे में इसके ठीक पहले ये बैठक इन इस विषय पे भी चर्चा जरूर होनी है। और दूसरी तरफ कांवड़ यात्रा का कोई बुरा प्रभाव सरकार पे ना पड़े, इस तरह इस बात को लेके भी इस बैठक में मंथन होगा। संघ हर तमाम उन विषयों पे चर्चा करेगा जिसका सीधा-सीधा असर चुनाव पे पड़ना पड़ने वाला है।
जी।
ऐसे में अगले साल 2022 में चुनाव है, उसके ठीक पहले प्रदेश के अंदर जिस तरीके से सरकार के अंदर बदलाव, नेतृत्व बदलाव हुआ, जो प्रदेश अध्यक्ष हैं वो भी बदले गए हैं, नए लोगों पे जिम्मेदारियां तय की गई हैं और उसके बाद संघ कहीं ना कहीं इसको लेके काफी गंभीर नजर आ रहा है। गंभीर होने की वजह से जिस तरीके से देखने को मिल रहा है कि संघ के जो महामंत्री हैं राष्ट्रीय, वो देहरादून में बैठकें लगातार कर रहे हैं और इसके बाद आज भाजपा की जो बैठक होगी हो रही है, उसमें कहीं ना कहीं जो समीकरण निकल के आएंगे 2022 के चुनाव को लेके, जो मूल मंत्र भी देने का काम करेंगे, क्योंकि कई ऐसे मसले हैं जिसको लेके सरकार कहीं ना कहीं घिरती भी नजर आई थी, चाहे वो कांवड़ यात्रा हो या फिर देवस्थानम बोर्ड हो।
जी। जी।
तो ये तमाम विषयों पे कहीं ना कहीं चर्चा होगा और कोई ऐसी बात निकल के आएगी जिसको लेके आगामी चुनाव की रणनीतियां तय की जाएगी। वहीं दूसरी तरफ भाजपा ने दिसंबर तक के जो कार्यक्रम है चुनाव के, वो पहले ही तय कर लिए।
बिल्कुल।
ये तमाम विषयों को वो इस बैठक में, में सामने रखने का भी भाजपा काम करेगी। संघ के जो पदाधिकारी हैं उनसे वार्ता करेगी और ऐसे में आगामी जो एजेंडा है वो भी तय किया जाएगा कि किस प्रकार से आगामी चुनाव में जाएंगे। दूसरी तरफ जो 35 संगठन इस बैठक में हिस्सा लेंगे कल और परसों, 35 जो संगठन है उन संगठनों से ये भी चर्चा किया जाएगा कि अन्य क्षेत्रों में क्या कुछ काम हो रहा है, चाहे वो स्वास्थ्य का क्षेत्र हो, रोजगार का क्षेत्र हो या फिर अन्य विषय हो, इन सभी क्षेत्रों में कितना सरकार काम कर रही है और किस प्रकार से और बेहतर करने की आवश्यकता है।
बिल्कुल।
इन संगठनों के पदाधिकारियों से संघ के जो पदाधिकारी हैं, महामंत्री हैं, वो कहीं ना कहीं डिस्कस करते नजर आएंगे, जानकारियां लेते नजर आएंगे।
जी।
यानी कि खाका पूरा तैयार किया जा रहा है 2022 के चुनाव को लेके, ताकि कोई भी कसर ना रहे। जो 2017 में जो संतावन की बहुमत भाजपा ने लाई थी, उसे कहीं ना कहीं जिस तरीके से इस बार नारा भी दिया गया है साठ सीटें हासिल करने की, ऐसे में उसे काबिल करने के लिए ये तमाम जो रणनीतियां बनाई जा रही है। और यही वजह है कि संघ इसमें दखल दे रहा है और संघ लगातार भाजपा को की मजबूती को लेकर काम कर रहा है उत्तराखंड में, और ऐसे में तमाम जो संगठन है उसके साथ बैठकें होंगी।
बिल्कुल ज्ञानेंद्र, अगर हम बात करें BJP की शुरुआती दौर से ही संघ के साथ अच्छे रिश्ते रहे, ऐसे में एक बार फिर से संघ के महामंत्री वहां पर पहुंचे हैं और कयास ये लगाए जा रहे हैं कि जो नाराजगी सरकार से देवस्थान बोर्ड की चल रही थी उसको लेकर भी विस्तार से चर्चा की जाएगी और कहीं ना कहीं संघ जो है सरकार और देवस्थानम बोर्ड के बीच समन्वय स्थापित करने का कार्य करेगा। क्या समझे, सीधे तौर पर 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर ही संघ के महामंत्री वहां पर पहुंचे हैं और सबसे बड़ी देवस्थानम बोर्ड की जो नाराजगी है उसको खत्म करना किया जाएगा।
देखिए, जो नया नेतृत्व है, नए मुख्यमंत्री हैं, नए भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं, इनके कंधों पे 2022 के चुनाव में पूर्ण बहुमत लाना एक चुनौती है। और ऐसे में इन कामों को लेकर जिस तरीके से लगातार प्रदेश के अंदर जो मंथन है वो जारी है, चाहे वो जिस तरीके से जो पार्टी के प्रदेश प्रभारी हों या फिर दिग्गज नेता हों, उनका लगातार उत्तराखंड दौरा पिछले दिनों हमने देखा है।
जी
और ऐसे में जिस तरीके से संघ भी इसको लेके विशेष जोर दे रहा है, संघ की तरफ से जो बैठक की जा रही है यही वजह है। संघ अपने संगठन से जुड़े लोगों के साथ जो बैठकें कल परसों करेगा उसमें यही जानने की कोशिश करेगा कि तमाम क्षेत्रों में क्या काम होगा, क्योंकि जो संगठन है वो विभिन्न क्षेत्रों में काम।
बिल्कुल बिल्कुल ज्ञानेंद्र, देखिए BJP की तरफ से लगातार कोशिश ये की जा रही है कि 2022 विधानसभा चुनाव में आखिर कैसे सत्ता को हासिल करे, कोई और और कोई छोड़ नहीं छोड़ा जा रहा है। BJP की तरफ से लगातार समन्वय स्थापित करने के लिए संघ के महामंत्री खुद वहां पर मौजूद हैं। अब देखना यह होगा कि क्या जिस अहम कड़ी को लेकर वो वहां पर पहुंचे हैं वो सफल हो पाता है या नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए।